नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं बच्चों की vaccination को लेकर के कि अगर आपके बच्चे को वैक्सीन लगने के बाद गांठें पड़ जाती है, यानी कि जहाँ पे वैक्सीन लगा है वहाँ पे थोड़ा सा हार्ड हो जाता है या फिर वहाँ पे रेडनेस हो जाता है या फिर वहाँ पे Swelling आ जाती है, तो आप ऐसा क्या करेंगे जिससे कि वो Swelling, वो रेडनेस कम हो जाएगी। जिस टाइम पे हम वैक्सीन लगवाने जाते हैं उस टाइम पे हमें क्या ध्यान देना चाहिए, ऐसा क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए कि वो गांठें बने ही ना, और यदि बन भी गया है तो अब हम क्या करें जिससे कि वो ठीक हो जाए। तो आइए गाइस फटाफट से ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि हमें ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि गांठें, रेडनेस या फिर Swelling हमारे बच्चे को ना हो।
हमारे सारे वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को हिट करें ताकि सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके।
गाइस मैं पहले आपको बताऊंगी कि जिस टाइम पे हम इंजेक्शन दिलवाने जाते हैं अपने बच्चे को, उस टाइम पे हमें क्या सावधानियां रखनी चाहिए जिसके कारण कि वो गांठें पड़े ही ना। तो जिस टाइम पे आप अपने बच्चे को इंजेक्शन दिलवाने ले जाइए ना गाइस, उस टाइम पे आप ये ध्यान दीजिए कि जिस डॉक्टर से आप इंजेक्शन दिलवा रही हैं उसका निडल कैसा है। को कई बार क्या होता है ना, वो मोटे वाले निडल से ही बच्चे को इंजेक्शन दे देते हैं। मेरे साथ ऐसा हुआ है, रुद्र डेढ़ महीने का था और उस टाइम पे जो उसको इंजेक्शन लगी, डॉक्टर ने क्या किया कि मोटे निडल से ही इंजेक्शन दे दिया, जिसके कारण रुद्र को गांठें पड़ गई थी। उस वो फर्स्ट ही ऐसा इंजेक्शन था जिसमें रुद्र को पहली बार गांठें और रेडनेस पड़ गई थी। लेकिन उसके बाद से मैंने जितने भी वैक्सीन दिलवाए सब मैंने उसको पेनलेस दिलवाए। और पेनलेस वैक्सीन दिलवाने से क्या होता है कि बच्चे को गांठें वगैरह पड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो गाइज़ अगर इंजेक्शन का निडल थोड़ा सा मोटा रहेगा तो हो सकता है कि आपके बच्चे को गांठें पड़ जाए। नंबर टू जो हमें ध्यान देना चाहिए, बेसिकली हमें दो ही चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। एक तो मैंने निडल्स बता दिया, दूसरा कि जिस टाइम पे आप अपने बच्चे को वैक्सीन दिलवाने ले जाइए तो उसको उसके पाँव को, अगर पाँव पे लग रहा है तो उसके पाँव को, और अगर हाथ पे लग रहा है तो उसके हाथ को, दोनों के थोड़ा दोनों को थोड़ा ज़ोर से पकड़ें। ज़ोर से पकड़ना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी क्योंकि क्योंकि बच्चे ना अपने पाँव, हाँ, हाथ पाँव को अगर डुलाएंगे तो वो टाइट कर लेंगे। बच्चे को टाइट नहीं करवाना है उस जगह को, बच्चे को बिल्कुल लूज छुड़वा देना है। अगर उस जगह को आप ज़ोर से पकड़े ही रहेंगे उसके पाँव को तो बच्चा हिला नहीं पाएगा अपना पाँव, और हिला नहीं पाएगा तो स्वाभाविक है वो टाइट भी नहीं कर पाएगा, जिसके कारण कि गांठें नहीं पड़ेगी। तो इसी दो कारण से गाइज गांठें पड़ती है बेसिकली। अब हम बात करते हैं गाइज कि अगर गांठें पड़ गई है इंजेक्शन देने के बाद, वैक्सीन देने के बाद बच्चे को Swelling हो गई है, रेडनेस हो गई है, ये गांठें पड़ गई है, तो अब हम क्या करें।
तो जब भी आपके बच्चे को ऐसा हो जाए गाइस तो आप वहाँ पे चाहो तो आइस पैक से सेक सकते हो। आइस पैक से सेकने का मतलब है कि आप कोई भी कपड़े में आ, कुछ बर्फ़ के टुकड़े ले लेना और उससे जहाँ पे बच्चे को वैक्सीन लगा है वहाँ पे आप हल्का हल्का टैप कर करके हल्का हल्का सर्कुलर मोशन में घुमा घुमा करके वहाँ पे थोड़ी थोड़ी देर पे आप सेकाई दे सकते हो उससे। आप ये चीज़ डॉक्टर से पूछ लेना, क्योंकि मेरे टाइम पे डॉक्टर ने आइस पैक का ही यूज़ करने के लिए मुझे कहा था। और दूसरी चीज़ जो उन्होंने यूज़ करने के लिए कहा था वो ये वाला क्रीम है। ये क्रीम बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। ये इस क्रीम का इंस्टेंट आप यूज़ देख लोगे, जहाँ पे आप लगाओगे वो वहाँ पे थोड़ी देर के बाद ही वो Swelling कम होना स्टार्ट हो जाएगा, रेडनेस कम होना स्टार्ट हो जाएगा और अगर गांठें पड़ने लगी तो कुछ ही दिनों में आपकी वो गांठें बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी। ये क्रीम बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्रीम है गाइज। तो गाइज ये दो चीज़ आपको गांठें पड़ने के बाद करना चाहिए। लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ कि क्या नहीं करना चाहिए। ये भी बस कुछ ही पॉइंट्स है, एक ही दो पॉइंट्स है। अगर आपके बच्चे को Swelling हो गई है, गांठें पड़ गई है, रेडनेस हो गया है, तो उस जगह पे गाइस भूल के भी मसाज ना करें। बहुत सारे लोग बताते हैं कि चलो वहाँ पे हम मसाज कर देंगे तो रगड़ाहट से वो धीरे धीरे लूज हो जाएगा, बट ऐसा काम बिल्कुल भी मत कीजिएगा गाइस। जहाँ पे वैक्सीन लगा है, चाहे वहाँ पे गांठें पड़ी हो या नहीं पड़ी हो, कुछ दिनों तक वहाँ पे बिल्कुल भी मसाज नहीं करिए गाइस। डॉक्टर्स तो ये भी कहते हैं कि 24 घंटे तक वहाँ पे साबुन भी नहीं लगाना है आपको, क्योंकि वैक्सीन का क्या असर हुआ है बच्चे के बॉडी पे वो 24 घंटे के अंदर पता चल जाता है। तो अगर गांठें पड़ गई हैं तो वहाँ पे आप बिल्कुल भी कोई भी ऑयल का मसाज नहीं करेंगे गाइस। बहुत ज़्यादा आपको लगेगा तो आप आइस पैक से मसाज टैप टैप करके उसको करेंगे। और दूसरी चीज़ आपको ध्यान देना है कि बच्चे को बहुत ज़्यादा टाइट ड्रेस नहीं पहनाना है, जितना हो सके बच्चे को लूज़ लूज़ ड्रेस पहनाना है, चाहे गांठें बनी हो या फिर नहीं भी बनी हो तो भी आप लूज़ ड्रेस ही पहनाइए गाइस। और आप देखेंगे गाइस कि कुछ ही दिनों में ये गांठें और ये रेडनेस, ये Swelling धीरे धीरे खत्म हो जाती है। तो बस गाइस, बस यही छोटे मोटे कुछ टिप्स थे आप लोगों के लिए। अगर ये टिप्स आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए, बहुत सारी मॉम्स को हेल्प हो जाएंगे, बहुत सारे पेरेंट्स को हेल्प हो जाएगा इससे। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप हमारे नए व्यूअर्स हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं आप, आपने इससे पहले हमारी कोई वीडियोस नहीं देखी है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की बहुत सारी वीडियोस हम और भी लाने जा रहे हैं। Vaccination को लेकर के मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल दिया है कि कब कौन सा वैक्सीन लगना चाहिए और पेनलेस और पेनफुल वैक्सीन में क्या डिफरेंस होता है वो भी मैंने उस वीडियो में क्लियर किया है। सो अगर आप जाकर देखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल जाइए और उसको चेक कीजिएगा। हम लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। अगर अभी तक आपने हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो आप वहाँ भी जा कर के आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हमारे चैनल का नाम mother's friend करके आप सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। Okay guys, bye, take care, love you.